दोस्तों, पिछले वीडियो में हमने मिस्टर warren buffet के एक बहुत ही विजडम भरे कोट को डिस्कस किया था, जो कोट ये है कि if you can not control your emotions you can not control your money. मतलब अगर आप अपने मन और उसकी भावनाओं को कंट्रोल नहीं करेंगे तो चाहे आपके पास जितने भी पैसे आ जाए, आप उसे आज नहीं तो कल गंवा देंगे। आप पैसों को सही ढंग से नहीं संभाल सकते जब तक कि आप अपने मन, अपनी भावनाओं, अपने इमोशंस को कंट्रोल नहीं कर सकते। और इस तरह से पिछले वीडियो में हमने ये समझ लिया था कि Emotional Control का वास्तव में मतलब क्या है, ये कैसे काम करता है और कैसे हम सभी के ऊपर अप्लाई होता है। तो इस तरह से एक बात तो बिल्कुल भी क्लियर है कि अगर आप सही ढंग से अपने पैसों को मैनेज करना चाहते हैं, अगर आप सच में real long term financial success चाहते हैं, तो आपको अपने पैसों को सही ढंग से मैनेज करना होगा और इसके लिए आपका अपने इमोशंस पे, अपनी भावनाओं पे, अपनी इच्छाओं पे बहुत कंट्रोल होना चाहिए। लेकिन अब सवाल ये आता है कि कैसे आप जान पाएंगे कि आपका अपने इमोशंस, अपनी भावनाओं पे कंट्रोल है या नहीं। तो इसी सवाल का जवाब है आज का ये वीडियो। और आज के इस वीडियो में हम यही बात करने वाले हैं कि 20 ऐसी कौन सी बातें हैं जो ये बता सकती हैं कि आपका अपने इमोशंस, अपनी भावनाओं पे कंट्रोल है या नहीं। तो चलिए आज का वीडियो हम शुरू करते हैं। तो दोस्तों, सबसे पहली बात जो बताती है कि आपका अपने इमोशंस पे कंट्रोल है या नहीं, वो ये है कि जिस व्यक्ति का अपने इमोशंस पे कंट्रोल होता है वो अपने फ्यूचर का प्लान करता है, वो आने वाले फ्यूचर को एक्सपेक्ट करता है कि फ्यूचर में उसके साथ क्या-क्या चीज़ें हो सकती है और उन सभी चीज़ों के लिए उसे किस तरीके से प्लान करना है और उस पर काम करना है। और जिन लोगों का अपने इमोशंस पे कंट्रोल नहीं होता है वे फ्यूचर का प्रॉपर प्लान नहीं बनाते हैं। उनकी सोच होती है कि कल का कल देखेंगे, कल की चिंता आज क्यों करना। तो अगर आपके पास आने वाले फ्यूचर का अगले 2 साल, 3 साल, 5 साल, 10 साल, 20 साल का प्लान है तो इसका मतलब है कि आपका अपने इमोशंस पे कंट्रोल है। और अगर किसी पर्सन के पास आने वाले समय का अगले 6 महीने, साल, 2 साल, 5 साल का कोई प्लान नहीं है तो इसका मतलब उसका अपने इमोशंस पे कंट्रोल नहीं है। वो फ्यूचर को इस फिलोसफी के साथ जीता है कि कल का कल देखेंगे, कल की चिंता आज क्यों करना, आज में वो बैठ के ये प्लानिंग करने के लिए मेहनत नहीं करना चाहता है। और इसके बाद जो दूसरी बात है जो बताती है कि आपका अपने इमोशंस पे कंट्रोल है या नहीं, वो ये है कि जिनका अपने इमोशंस पे कंट्रोल होता है वे फटाफट पैसे बनाने की जो भी स्कीम्स होती हैं या फिर जो भी लालच होता है कि जहाँ से फटाफट पैसे बनने की उम्मीद होती है, जिसके बारे में बात की जाती है कि अगर आप ये इन्वेस्टमेंट करते हैं, अगर आप ये बिजनेस करते हैं, अगर आप इनके साथ जुड़ते हैं तो यहाँ से आप फटाफट पैसे बना पाएंगे, तो उस तरह की स्कीम से दूर रहते हैं। जिनका अपने इमोशंस पे कंट्रोल होता है वे इस तरह की किसी भी फटाफट पैसे बनाने वाली स्कीम से दूर रहते हैं। और जिनका अपने इमोशंस पे कंट्रोल नहीं होता है वे इस तरह की स्कीम में बहुत ज़्यादा इंटरेस्टेड होते हैं और उन्हें बहुत अच्छा लगता है जब उन्हें कोई बताता है कि फटाफट पैसे कैसे बनाए जाते हैं, तो वे इस तरह की स्कीम्स को बड़े ध्यान से सुनते हैं और वहाँ पे वो अपना इन्वेस्टमेंट या पैसे लगाते भी हैं।
जबकि जिनका अपने इमोशंस पे कंट्रोल होता है वे जानते हैं कि असली जो दौलत होती है उसे पाने में समय लगता है और जो पैसे फटाफट आते हैं वे पैसे फटाफट जा भी सकते हैं। तो इस बात का मतलब ही क्या है कि फटाफट पैसे बना तो लो, लेकिन फटाफट पैसे वो चले भी जाए तो आखिर में हमारी जेब खाली ही रहने वाली है। तो इस तरह की स्कीम के साथ जुड़ना ही क्यों। और दोस्तों इसके बाद जो तीसरी बात जो हमें बताती है कि हमारा अपने इमोशंस पे कंट्रोल है या नहीं, वो ये है कि जिनका अपने इमोशंस पे कंट्रोल है वे प्रोसेस में, मेहनत पे और चीज़ों को पाने के लिए कीमत चुकाने में भरोसा करते हैं, ना कि शॉर्टकट पे। और जिनका अपने इमोशंस पे कंट्रोल नहीं होता है वे लोग हमेशा शॉर्टकट तरीके से पैसे कमाने की तलाश में रहते हैं। उन्हें प्रोसेस फॉलो करने में, मेहनत करने में कोई इंटरेस्ट नहीं होता है। वे किसी तरह से, किसी भी न किसी जुगाड़ से फटाफट पैसे बनाने की फिराक में रहते हैं। इन शॉर्ट तीसरी बात जो हमें बताती है कि हमारा अपने इमोशंस पे कंट्रोल है या नहीं, वो ये है कि जिनका अपने इमोशंस पे कंट्रोल होता है उनके अंदर पेशेंस होता है, धैर्य होता है, और जिनका अपने इमोशंस पे कंट्रोल नहीं होता है उनके अंदर धैर्य या पेशेंस की बहुत कमी होती है। इसके बाद चौथी बात जो हमें बताती है कि हमारा अपने इमोशंस पे कंट्रोल है या नहीं, वो ये है कि जिनका अपने इमोशंस पे कंट्रोल है वे मूड ना होने के बावजूद से भी काम करते हैं, क्योंकि वे जानते हैं कि काम करना ज़रूरी है और भले ही मूड हो या ना हो काम तो करना ही होगा, तभी हमें रिजल्ट्स देखने को मिलेंगे, अदरवाइज़ जो रिजल्ट्स हैं वो हमें नहीं मिलेंगे। जबकि जिनका अपने इमोशंस पे कंट्रोल नहीं होता है वे काम तभी करते हैं जब उनका मूड होता है, और जब मूड नहीं होता है तो वे काम नहीं करते हैं। और इसलिए अक्सर ज़्यादातर टाइम ऐसा होता है कि उनका मूड होता ही नहीं है और वो काम नहीं करते हैं। जब नहीं करते हैं या फिर काम सही ढंग से या पूरे फोकस से नहीं करते हैं तो उन्हें उस तरह के रिजल्ट्स नहीं मिलते हैं जैसा रिजल्ट वो चाहते हैं। इन शॉर्ट चौथी बात हमें बताती है कि जिनका अपने इमोशंस पर कंट्रोल नहीं है वे मूड के हिसाब से चलते हैं, मूड के हिसाब से काम करते हैं, जबकि जिनका अपने इमोशंस पे कंट्रोल है वे काम को ज़रूरी समझते हैं और मूड नहीं होने के बावजूद से भी काम को करते हैं। इसके बाद पांचवी बात जो बताती है कि हमारा अपने इमोशंस पे कंट्रोल है या नहीं, वो ये है कि जिनका अपने इमोशंस पे कंट्रोल होता है वे काम पूरा होने के बाद से खुशी महसूस करते हैं और काम पूरा होने के बाद से ही वे आराम करने का सोचते हैं, जबकि जिनका अपने इमोशंस पे कंट्रोल नहीं होता है वे आराम ज़्यादा करते हैं। उन्हें आलस और आराम में फ़र्क महसूस नहीं होता है, उन्हें लगता है कि आराम पे उनका पूरा हक है और वे ज़्यादातर टाइम आराम ही करना चाहते हैं। इसके बाद छठवीं और बहुत इंपॉर्टेंट बात जो हमें बताती है कि आपका अपने इमोशंस पे कंट्रोल है या नहीं, वो ये है कि जिनका अपने इमोशंस पे कंट्रोल है उनके बैंक अकाउंट में पैसे मंथ एंड होने के बावजूद से भी रहते हैं, वे कभी अपने बैंक अकाउंट को खाली नहीं होने देते हैं। जबकि जिनका अपने इमोशंस पे कंट्रोल नहीं होता है उनके पास अक्सर मंथ एंड होने से पहले ही उनका बैंक अकाउंट खाली हो जाता है और उनके बैंक अकाउंट ज़्यादातर टाइम खाली ही रहते हैं। इन शॉर्ट आप किसी का बैंक बैलेंस देखकर बता सकते हैं कि उसका अपने इमोशंस पे कंट्रोल है या नहीं। जिसका अपने इमोशंस पे कंट्रोल है वो अपने बैंक अकाउंट को कभी खाली नहीं होने देता है और एक प्रॉपर बैलेंस मेंटेन करके चलता है। और जिनका अपने इमोशंस पे कंट्रोल नहीं है वे पूरे पैसे आज नहीं तो कल खर्च कर देते हैं, उनका बैंक अकाउंट अक्सर खाली रहता है और वे अगले मंथ की सैलरी या अगले अगला जो इनकम आने वाला है उसकी तलाश में रहते हैं कि वो इनकम कब आएगा तो वो और खर्चे करेंगे। और सातवीं बात जो बताती है कि आपका अपने इमोशंस पे कंट्रोल है या नहीं, वो ये है कि जिनका अपने इमोशंस पे कंट्रोल है वे पावर ऑफ कंपाउंडिंग के जो कॉन्सेप्ट है उसे समझते हैं और पावर ऑफ कंपाउंडिंग के बारे में सही तरह से जानते हैं, उसे अप्लाई करने की कोशिश करते हैं। और जिनका अपने इमोशंस पे कंट्रोल नहीं होता है उनको पावर ऑफ कंपाउंडिंग का जो कॉन्सेप्ट है वो बकवास लगता है और वे इस पर ध्यान नहीं देते हैं, इसको यूज़ नहीं करते हैं, वे इसके खिलाफ काम करते हैं। और दोस्तों इसके बाद जो आठवीं चीज़ है जो बताती है कि आपका अपने इमोशंस पे कंट्रोल है या नहीं, वो ये है कि जिनका अपने इमोशंस पे कंट्रोल है वे ट्रू वेल्थ का मतलब समझते हैं। वे जानते हैं कि जो असली दौलत है वो दिखती नहीं है। असली दौलत हमारी होती है actual net worth, actual bank balance और बिना लोन का घर, बिना लोन की गाड़ी या फिर बिना लोन की जो भी चीज़ें हैं वो। जबकि जिनका अपने इमोशंस पे कंट्रोल नहीं है वे दिखावे की ज़िंदगी को बहुत अधिक पसंद करते हैं और दूसरों को अपने धन, अपनी दौलत, अपनी संपत्ति से इम्प्रेस करना चाहते हैं। और इसके लिए भले ही उन्हें बड़ा घर, बड़ी गाड़ी सब कुछ लोन पे लेना पड़े तो वे लोन पे लेते हैं, बट वे दिखाना चाहते हैं कि हाँ उनके पास धन और दौलत है। इन शॉर्ट जो Emotionally controlled है वे ट्रू वेल्थ यानी कि असली दौलत के लिए काम करते हैं, जबकि जो लोग इमोशनल है, जिनका अपने इमोशंस पे कंट्रोल नहीं है, वे अक्सर फेक एसेट यानी कि नकली संपत्ति के ऊपर काम करते हैं। और दोस्तों इसके बाद जो नौवीं बात आपको ध्यान में रखनी है जो बताती है कि आपका अपने इमोशंस पे कंट्रोल है या नहीं, वो ये है कि जिनका अपने इमोशंस पे कंट्रोल है वे अपने बजट के अनुसार चलते हैं। बजट में अगर है तो चीज़ें खरीदते हैं, अगर बजट में नहीं है तो वे वहाँ पे शॉपिंग नहीं करते हैं। जबकि जिनका अपने इमोशंस पे कंट्रोल नहीं है वे अक्सर अपने बजट से महँगी चीज़ खरीदते हैं। बजट में नहीं होने के बावजूद से भी उन्हें पसंद आती है, इसलिए उसे वो खरीद लेते हैं, भले ही उन्हें वहाँ पे क्रेडिट कार्ड इस्तेमाल करना पड़े तो भी। और दोस्तों इसके बाद दसवीं बहुत इंपॉर्टेंट बात है जो आपको ध्यान में रखनी है कि जो लोग Emotionally controlled है वे इस बात की बहुत ज़्यादा परवाह नहीं करते हैं कि लोग उनके बारे में क्या सोचेंगे, कि अगर वे अपने बजट के अनुसार छोटी पार्टी देते हैं, छोटा घर बनाते हैं या छोटी गाड़ी लेते हैं तो वे इस बात की ज़्यादा परवाह नहीं करते हैं। लेकिन जिनका अपने इमोशंस पे कंट्रोल नहीं है वे हमेशा इस बात की परवाह करते हैं कि अगर वे ये कपड़े खरीदे तो लोग क्या सोचेंगे, अगर वो छोटी पार्टी दिए तो लोग क्या सोचेंगे, अगर वो छोटा घर बनाए तो लोग क्या सोचेंगे, अगर वो छोटी गाड़ी लिए तो लोग क्या सोचेंगे। यानी कि इन शॉर्ट आप ये कह सकते हैं, ये समझ सकते हैं कि जिनका अपने इमोशंस पे कंट्रोल है वे हमेशा इस बात का ध्यान रखते हैं कि दूसरे लोग क्या सोचेंगे, और इस वजह से वे कुछ ऐसे मिस्टेक्स करते हैं, ऐसे फाइनेंशियल मिस्टेक करते हैं जो उनके ऊपर बाद में बहुत भारी पड़ता है। और दोस्तों इसके बाद जो ग्यारहवीं चीज़ आपको ध्यान में रखना है वो ये है कि जिनका अपने इमोशंस पर कंट्रोल नहीं है वे कभी बजट को फॉलो नहीं करते हैं, वे बजट में बिलीव नहीं करते हैं, वे अपनी मनचाही ज़िंदगी जीना चाहते हैं, वे खुला अपना ज़िंदगी जीना चाहते हैं और जो मन में आए वो करना चाहते हैं। उनको उधार और लोन पे या फिर ईएमआई पे चीज़ें खरीदने में कोई ज़्यादा नुकसान नज़र नहीं आता है। जबकि जिनका अपने इमोशंस पे कंट्रोल है वे जानते हैं कि ईएमआई और लोन का मतलब क्या होता है और वे हमेशा बजट को फॉलो करने की कोशिश करते हैं। और दोस्तों इसके बाद जो बारहवीं चीज़ है जो बताती है कि आपका अपने इमोशंस पे कंट्रोल है या नहीं, वो ये है कि जिनका अपने इमोशंस पे कंट्रोल नहीं है वे मानते हैं कि ज़िंदगी सिर्फ चार दिनों की है और बस चार दिन मज़े कर लो, बाकी आगे की ज़िंदगी किसने देखी है। जैसा हमने शुरुआत में कहा था कि वे कल की प्लानिंग बिल्कुल भी नहीं करते हैं और बिल्कुल ऐसा ही है कि जिनका अपने इमोशंस पे कंट्रोल नहीं है वे बस अपनी आज की ज़िंदगी को मज़े में जीना चाहते हैं। और दोस्तों इसके बाद एक और बहुत ही इंटरेस्टिंग फैक्ट है जो बताती है कि आपका अपने इमोशंस पे कंट्रोल है या नहीं, वो ये है कि जिनका अपने इमोशंस पे कंट्रोल है उन्हें क्रिकेट या फिल्म में इंटरेस्ट तो है, वे फिल्में देखना पसंद करते हैं, क्रिकेट भी देखना पसंद करते हैं, बट इसके लिए वे अपने काम को वहाँ पे दाव पे नहीं लगाते कि काम को बाजू में रखे वे क्रिकेट या फिल्म देखें। जबकि जिनका अपने इमोशंस पे कंट्रोल नहीं है वे अपने काम, अपने जो भी उनका वर्क है, चाहे वो पढ़ाई हो, लिखाई हो, कुछ भी एक्स्ट्रा काम हो, कुछ भी उनका इंपॉर्टेंट काम हो, उसे वो साइड में रखते हैं और क्रिकेट या फिल्में उस पर वो अपना पूरा समय देते हैं। जिनका अपने इमोशंस पे कंट्रोल नहीं है वे क्रिकेट या फिल्मों में बहुत ज़्यादा इंटरेस्टेड होते हैं। और दोस्तों इसके बाद जो चौदहवीं चीज़ है वो ये है कि जिनका अपने इमोशंस पे कंट्रोल नहीं है वे हमेशा लेटेस्ट फैशन, लेटेस्ट गैजेट जैसे कि लेटेस्ट मोबाइल मॉडल, जो भी चीज़ें हैं नई वे चेक करते रहते हैं, उसे अपनी शॉपिंग लिस्ट में डालते हैं, भले ही उनका बजट हो या ना हो, वे हमेशा ये देखते हैं कि उन्हें कौन सी नई चीज़ खरीदनी है। जबकि जिनका अपने इमोशंस पे कंट्रोल है वे लोग हमेशा ये देखते हैं कि उनके बजट में क्या चीज़ें फिट बैठेंगी, तभी वो उसके बारे में रिसर्च करते हैं और जानने की कोशिश करते हैं। और दोस्तों इसके बाद पंद्रहवीं चीज़ बहुत ही इंटरेस्टिंग है कि जिनका अपने इमोशंस पे कंट्रोल है वे ऑफिस समय से निकलते हैं और समय से पहुंचते हैं, जबकि जिनका अपने इमोशंस पे कंट्रोल नहीं है वे अक्सर ऑफिस लेट या बहुत जल्दी में पहुंचते हैं, उनके पास हमेशा समय की कमी होती है। जबकि जिनका अपने इमोशंस पे कंट्रोल है उनके पास पर्याप्त समय होता है हर काम के लिए, और जिनका अपने इमोशंस पे कंट्रोल नहीं है उनके पास अक्सर जल्दबाजी होती है, क्योंकि वो ऑलरेडी बहुत सारा समय आलस में और यूं ही बेकार की चीज़ों में वेस्ट कर देते हैं। और दोस्तों इसके बाद सत्रहवीं चीज़ जो बताती है कि आपका अपने इमोशंस पे कंट्रोल है या नहीं, वो ये है कि जिनका अपने इमोशंस पे कंट्रोल है वे हमेशा रीजनेबल रिटर्न चाहते हैं। अगर वो कोई निवेश करते हैं तो उन्हें वहाँ पे बहुत ज़्यादा रिटर्न की एक्सपेक्टेशंस नहीं होती है, क्योंकि वो जानते हैं कि ज़्यादा रिटर्न का मतलब है कि ज़्यादा रिस्क। और दूसरी तरफ जिनका अपने इमोशंस पे कंट्रोल नहीं है वे हमेशा ज़्यादा रिटर्न के पीछे भागते हैं। इन शॉर्ट अगर ये कहा जाए कि जिनका अपने इमोशंस पे कंट्रोल है उनको एफडी भी बहुत अच्छा लगता है, और जिनका अपने इमोशंस पे कंट्रोल नहीं है उनको एफडी बहुत ही बेकार लगता है। और दोस्तों इसके बाद जो अठारहवीं चीज़ है जो बताती है कि आपका अपने इमोशंस पे कंट्रोल है या नहीं, वो ये है कि जिनका अपने इमोशंस पे कंट्रोल है वे अक्सर किताबें पढ़ते हैं, वे पढ़ने में भरोसा करते हैं और कुछ ना कुछ नया सीखने में भरोसा करते हैं, और इसके लिए वो स्टडी के लिए समय ज़रूर देते हैं। वो नई सेल्फ हेल्प बुक हो गई या कुछ भी जो उनके ज्ञान को बढ़ा सकता है उसे वो पढ़ने की कोशिश करते हैं और लगातार कुछ घंटे वो पढ़ सकते हैं। जबकि जिनका अपने इमोशंस पे कंट्रोल नहीं होता है वे किताबें तो खरीद लेंगे बट उसे कभी पढ़ नहीं पाएंगे, वे किसी किताब को पूरा नहीं कर पाएंगे और वे पढ़ने से बहुत जल्दी बोर हो जाएंगे, वे कुछ और करने लगेंगे और वो किताब को साइड में रख सकते हैं। और दोस्तों, इसके बाद जो उन्नीसवीं चीज़ है वो है समय की कीमत को समझना। जी हाँ, जिनके पास Emotional Control होता है वे समय की ताकत, समय की कीमत को समझते हैं, वे जानते हैं कि टाइम इज़ मनी, उसमें बिलीव करते हैं और अपने समय को मूल्यवान बनाते हैं। जबकि जिनका अपने इमोशंस पर कंट्रोल नहीं है वे टाइम इज़ मनी को बकवास समझते हैं और वे अपने टाइम को यूं ही गप्पे मारने, सोशल मीडिया या किसी भी दूसरी चीज़ों में वेस्ट करते रहते हैं, वे टाइम की कीमत को नहीं समझ पाते हैं। और दोस्तों, इसके बाद जो अंतिम और बीसवीं बात है वो है कि जो बताती है कि आपका अपने इमोशंस पे कंट्रोल है या नहीं, वो ये है कि जिनका अपने इमोशंस पे कंट्रोल नहीं है वे लोग लर्निंग पे नहीं बल्कि अर्निंग पे ज़्यादा ध्यान देते हैं। मतलब वो पैसे कमाना चाहते हैं बट लर्निंग के बगैर, लर्निंग पे फोकस नहीं रखते, वे अर्निंग पे ज़्यादा फोकस रखते हैं। जबकि जिनका अपने इमोशंस पे कंट्रोल है वे जानते हैं कि लर्निंग इक्वल टू अर्निंग, यानी कि जितना लर्न करेंगे उतने ही पैसे कमा पाएंगे, इसलिए लर्निंग पहले करते हैं और बाद में अर्निंग के बारे में सोचते हैं। जबकि जिनका अपने इमोशंस पे कंट्रोल नहीं है वे फटाफट शॉर्टकट या कुछ न कुछ दूसरे तरीके की तलाश में रहते हैं जिनसे कि बिना लर्निंग किए वे पैसे कमा सकें। तो दोस्तों, ये थी भी बीस बातें जो बताती हैं कि आपका अपने इमोशंस पे कंट्रोल है या नहीं। ज़रूरी नहीं है कि इतनी ही बातें हैं, इसके अलावा और भी बहुत सारी बातें हो सकती हैं। अगर आपके मन में कुछ ऐसी बातें हों जो बता सकती हैं कि आपका अपने इमोशंस पे कंट्रोल है या नहीं, तो आप नीचे कमेंट करके बता सकते हैं। अदरवाइज आपको वीडियो कैसा लगा आप मुझे कमेंट करके जरूर बताइए, और अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे लाइक और शेयर जरूर करिए, और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन भी जरूर प्रेस करिए ताकि आप आने वाले वीडियो को मिस ना कर सकें। और अंत में इस वीडियो को पूरा देखने के लिए, हमारे साथ जुड़े रहने के लिए आप सभी का दिल से बहुत बहुत धन्यवाद।